हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो पर। तो guys, steroid anabolic androgenic steroid का ही छोटा नाम है। ये सिंथेटिक हार्मोन होते हैं जो हमारी बॉडी का विकास कराते हैं, मसल्स को प्रमोट कराते हैं, यूँ कहे कि मर्दों में मर्द जैसे लक्षण पैदा करते हैं। इसकी खोज 1930 के आखिर में ऐसे लोगों के इलाज के लिए की गई जिनका अंडकोश वाजिब मात्रा में ग्रोथ हार्मोन नहीं बना पा रहे थे, और इसके बाद ये कई कई अन्य बीमारियों में भी इसका इस्तेमाल किया जाने लगा। काफ़ी हद तक तो ये भी कहा गया है कि ये जान बचाने वाली दवा है। आपने देखा होगा कि सड़क दुर्घटना में जो लोगों को काफ़ी ज़्यादा गंभीर चोटें आती हैं तो उनको ठीक करने के लिए, उनकी उनको इस बीमारी से उभरने के लिए, ताकि उनकी मसल्स फिर से प्रमोट हो सके, फिर से वो ग्रो कर सके, जिनको जो एक्सीडेंट के दौरान जिनकी टूट फूट हुई थी तो उनको ये स्टेरॉयड दिया जाता है। लेकिन हमारा विषय बॉडी बिल्डिंग है कि बॉडी बिल्डिंग में इसकी कैसे एंट्री हुई, तो इस वीडियो को ज़रूर लास्ट तक वॉच करें, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आपको जानने को मिलेंगी। तो वीडियो के साथ ज़रूर एंड तक बने रहें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए जान लेते हैं कि बॉडी बिल्डिंग में स्टेरॉयड की एंट्री कैसे हुई। इसके आविष्कार के थोड़े ही वक्त बाद इसे बॉडी बिल्डिंग में यूज किया जाने लगा। इसने वो नतीजे दिए जिनका लोगों ने कल्पना भी नहीं की थी। इसे धड़ल्ले से यूज किया जाने लगा। जो आप आज बे बेहिसाब जितने बड़े बड़े बदन आप देख रहे हो, ये दूध अंडे चिकन की देन नहीं है, बल्कि विज्ञान ने बनाया है और काफ़ी ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया जाने लगा है। लेकिन जब डॉक्टर ने इसके साइड इफेक्ट के बारे में बताया तो सरकार ने इसे गैर कानूनी घोषित करके इसे बैन कर दिया। बॉडी बिल्डिंग में स्टेरॉयड ने जो सबसे बड़ा काम किया वो किया है चीज़ें बड़ा करने का। ग्रोथ करने की इंसान की एक हद होती है, लेकिन स्टेरॉयड इंसान को उस हद से काफ़ी ज़्यादा आगे लेके गया, तभी लोगों के बीच में काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ। एक ज़रूरतमंद इंसान को डॉक्टर जितनी डोज देता है उससे कहीं सौ गुना ज़्यादा ये बॉडी बिल्डर इसकी डोज अपने शरीर में उतारते हैं, जिसके भयानक साइड इफेक्ट इन्हें देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं कि एनाबॉलिक और एंड्रोजेनिक स्टेरॉयड में क्या अंतर होता है। तो एनाबॉलिक का संबंध होता है मसल निर्माण से, यानी कि मसल्स को बनाना, और एंड्रोजन का संबंध होता है मर्दानगी से, यानी कि सेक्स हार्मोन से। जैसे एंड्रोल और अनावर को एंड्रोजेनिक स्टेरॉयड कहा जाता है, वहीं मास्टेरोन को anabolic steroid कहते हैं। जो भी स्टेरॉयड एनाबॉलिक होगा वो एंड्रोजेनिक का ही काम करता है, यानी मास्टेरोन में अनावर और एंड्रोल के भी गुण हैं, इसलिए मास्टेरोन असल में एनाबॉलिक एंड्रोजेनिक स्टेरॉयड है। अब बात करते हैं कि किस तरह लिया जाता है स्टेरॉयड। तो स्टेरॉयड की दो फॉर्म आती है, एक तो ओरल होते हैं और दूसरे इंजेक्टेबल होते हैं। अब तो खैर पैचेस भी आने लगे हैं स्टेरॉयड के, इन्हें बॉडी पर चिपका दिया जाता है और धीरे धीरे ये बॉडी में हार्मोन रिलीज करते रहते हैं। जो ओरल स्टेरॉयड है इसे मुंह से लिया जाता है और जो इंजेक्टेबल है उसे बॉडी में इंजेक्ट किया जाता है। ओरल स्टेरॉयड जिनका आमतौर पर बॉडी बिल्डिंग में इस्तेमाल किया होता है उनमें एंड्रोल, ऑक्सीड्रिन, डेनावोल, मिंस्ट्रॉल शामिल है। और इंजेक्टेबल स्टेरॉयड में जिनका आमतौर पर बॉडी बिल्डिंग में इस्तेमाल होता है उसमें डेकाड्यूराबोलिन, टेस्टोस्टेरोन, इक्विपोज और टीएचजी शामिल है।
अलग अलग कॉम्बिनेशन और अलग अलग कंपाउंड्स के साथ आज काले बाजार में और भी कई स्टेरॉयड मौजूद हैं। स्टेरॉयड की भाषा में आपने एक और नाम सुना होगा, लॉन्ग एस्टर, शॉर्ट एस्टर। तो ये क्या होता है? तो जो शॉर्ट एस्टर होता है ये काफ़ी तेज़ी से बॉडी ग्रो करता है। जो मैं सब देसी भाषा में या साफ शब्दों में कहूँ, जो ये शॉर्ट एस्टर होता है ये काफ़ी तेज़ी से बॉडी को ग्रो करता है। जब इसका इस्तेमाल करना स्टार्ट करते हैं तो इसके रिजल्ट काफ़ी जल्दी मिलने लगते हैं, लेकिन लॉन्ग एस्टर के काफ़ी देर से रिजल्ट आते हैं। आपने टेस्टोस्टेरोन के इंजेक्शन का नाम तो सुना ही होगा। ये भी कई तरह के होते हैं, जैसे टेस्टोस्टेरोन प्रोपियोनेट, टेस्टोस्टेरोन एनेथेट या टेस्टोस्टेरोन साइपोनेट। होने को ये तीनों एक ही हार्मोन है, मगर काम अलग अलग तरह के करते हैं। प्रोपियोनेट शॉर्ट एस्टर है और ये तेज़ी से काम करना शुरू कर देता है। वहीं एनेंथेट और साइपोनेट लॉन्ग एस्टर है और ये देर से और देर तक काम करते हैं।
तो स्टेरॉयड क्या होता है ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी, इसके कौन कौन सी फॉर्म है, किस तरह लिया जाता है। तो ओवरऑल सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। और हमें Instagram पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। स्टेरॉयड से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट हो तो आप हमें Instagram पर ज़रूर क्वेश्चन कीजिए, वहाँ पर हमें फॉलो कीजिए, तो मैं आपका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई दूंगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।